नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, Yoga Jyotish hub YouTube channel में आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। एनटीए YOGA NET की जो परीक्षाएँ होने वाली है उसमें yoga GK पार्ट वन में आज हम ये पढ़ने वाले हैं उपनिषदों में आसन। उपनिषदों में आसन के कितने प्रकार हैं, कितने कितने, अक्सर हम जब इनको एक साथ पढ़ते हैं तो हम इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं और आज हम पूर्णतया एक साथ एक ही वीडियो में समझेंगे कि उपनिषदों में कितने आसन हैं और किस उपनिषद में कितने हैं, ताकि आप एक साथ देख करके याद भी कर सकें। और पूरा विश्वास है आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो इसको शेयर करिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले जो प्रश्न बनता है, योग कुंडलिनी उपनिषद में आसन कितने हैं? ध्यान दीजिए, योग कुंडलिनी उपनिषद जो है उसमें दो आसन बताए गए हैं, जिनमें है पद्मासन और वज्रासन। कहीं कहीं आप ध्यान दीजिए, पद्मासन और वज्रासन ही है, सिद्धासन इसमें नहीं है। योग कुंडलिनी उपनिषद में दो प्रकार के आसन हैं जिनका नाम है पद्मासन और वज्रासन। अगला प्रश्न है, योग चूड़ामणि उपनिषद में आसन कितने हैं? इसमें भी दो हैं। इसमें क्या है? सिद्धासन और पद्मासन है। यहाँ वज्रासन नहीं है, इस बात का ध्यान दीजिए, इसमें वज्रासन नहीं है, सिद्धासन और पद्मासन ही है। पर आसनों की बात सिर्फ दो ही है, दो ही आसन इसमें भी है योग चूड़ामणि उपनिषद के अंदर। अब बात करते हैं तीसरा जो उपनिषद है, त्रिशिखी ब्राह्मणोपनिषद में आसन कितने हैं? आसनों की संख्या इसमें सत्रह है। कितनी है? सत्रह। पर उनके अंदर भी पद्मासन और वज्रासन जो प्रारंभ में हमने पढ़ा, पद्मासन और वज्रासन दो प्रमुख हैं। सत्रह आसन भी आप चाहें तो लिख सकते हैं, तो मैं एक बार बोल रहा हूं। उसमें स्वस्तिकासन है, गोमुखासन, वीरासन, योगासन, पद्मासन, बद पद्मासन, कुकुटासन, उत्तान कूर्मासन, धनुरासन, सिंह रूपकासन, भद्रासन, मुक्तासन, मयूरासन, मत्स्य पीठकासन, सिद्धासन, पश्चिमोत्तानासन और सुखासन। इस तरह से सत्रह आसन हैं। इन आसनों में पद्मासन और वज्रासन ये दो प्रमुख आसन माने गए हैं। संख्या पूछे त्रिशिखी ब्राह्मणोपनिषद में कितने आसन हैं तो सत्रह। और यदि आसनों में ये नाम आए तब भी आप ये दो आसन का विशेष प्रमुख आसन माने गए हैं।
प्रश्न नंबर चार, इसमें योग तत्वोपनिषद में आसन कितने हैं? योग तत्वोपनिषद जो है इसमें आसन चार हैं, सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन और भद्रासन। चार प्रकार के ही आसन इसमें माने गए हैं योग तत्वोपनिषद में। आप देखिए चार प्रश्न आपके चार उपनिषद पूर्ण हो चुके हैं और इनके आसनों को आप अच्छे से याद करिए। योग तत्वोपनिषद में कितने आसन? चार। नाम पूछे तो बताइए, सिद्धासन, पद्मासन, सिंहासन और भद्रासन। अब प्रश्न नंबर पांच, ध्यान बिंदु उपनिषद जो है इसमें कितने आसन? इसमें भी चार, संख्या चार है। सिद्धासन, फिर यहाँ पर भद्रासन, क्रम भी याद रखिए, सिद्धासन, भद्रासन, सिंहासन और पद्मासन। सिद्ध पद्म तो आ ही रही ऑलमोस्टली, पर कहीं कहीं सिद्ध के साथ वज्रासन भी है, है ना। तो यहाँ पर सिद्ध आसन, भद्रासन, सिंहासन और पद्मासन, इस तरह से पांच उपनिषद आपके पूर्ण हो चुके हैं। अब अगला है छठा उपनिषद, छठा, सातवां, आठवां, यानी श्वेताश्वतर उपनिषद है, नाद बिंदु उपनिषद है, योगराज उपनिषद में आसन कितने हैं कोई पूछे तो उनमें आसन नहीं है, अभी हमें ये नहीं मिलते हैं। इस तरह से तो आपके पूरे आठ जो उपनिषद है और जो पहले अलग है, जो आदि शंकराचार्य जो भाष्यकृत जो उपनिषद है दस, उनमें आसनों की व्याख्या नहीं है। अगला जो चैप्टर हमारा तीसरा यूनिट रहता उसमें जो आठ नए उपनिषद ऐड किए गए हैं यूजीसी YOGA NET की परीक्षाओं में, वो हमने आज इसमें चर्चा किया इस वीडियो में। और इसी के साथ यह आपका छोटा सा वीडियो है, आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।